Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. हम लोग कर रहे हैं राजस्थान का इतिहास और संस्कृति class टेंथ में चैप्टर नंबर एट। तो आज हम करेंगे चैप्टर नंबर एट के क्वेश्चन आंसर। चैप्टर का नाम है राजस्थान के लोक नृत्य व लोक नाट्य। तो चैप्टर हमने बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ लिया है, क्योंकि चैप्टर पढ़ना बहुत जरूरी होता है, फिर उससे संबंधित प्रश्न हम करते हैं तो हमें समझ में आता है। तो देखिए ये चैप्टर्स जो हैं वो राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक से ही हैं, तो सभी क्वेश्चन आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रहते हैं, चाहे आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन, लोक नृत्य किसे कहते हैं? तो लोक नृत्य किसे कहते हैं? जिसमें शास्त्रीय नृत्य की तरह ताल, लय आदि का सख्ती से पालन नहीं होता है और जो जन सामान्य द्वारा जीवन का सहज चित्रण होता है, तो वो क्या कहलाते हैं? लोक नृत्य कहलाते हैं, जिसमें किसी भी तरीके का ध्यान नहीं रखा जाता है, ताल का, लय का कोई भी सख्ती से पालन नहीं होता है, तो ये क्या होते हैं? लोक नृत्य होते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन टू, सुप्रसिद्ध कला मर्मज्ञ देवीलाल सागर ने लोक नृत्यों को कितने भागों में बांटा? किसने? देवीलाल सागर ने। इन्होंने तीन भागों में बांटा, पहाड़ी नृत्य, राजस्थानी नृत्य और पूर्वी मैदानी नृत्य। ठीक है, तो तीन भागों में बांटा था किसने? सुप्रसिद्ध कला मर्मज्ञ देवीलाल सागर ने लोक नृत्यों को तीन भागों में बांटा, पहाड़ी नृत्य, राजस्थानी नृत्य और पूर्वी मैदानी नृत्य। गैर नृत्य किस क्षेत्र की विशेष पहचान बन गया है? गैर नृत्य जो है वह किस क्षेत्र में किया जाता है? मेवाड़ और बाड़मेर में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन फोर, गींदड़ नृत्य किस क्षेत्र में प्रसिद्ध है? तो गैर नृत्य जो है वह मेवाड़ और बाड़मेर में प्रसिद्ध है, वहीं गींदड़ नृत्य प्रसिद्ध है शेखावटी क्षेत्र में। याद रखिएगा, गैर नृत्य, गींदड़ नृत्य दोनों ही पुरुषों के द्वारा किए जाने वाले नृत्य हैं। गींदड़ नृत्य में प्रयुक्त होने वाले प्रमुख वाद्य यंत्र हैं। तो गींदड़ नृत्य में प्रमुख वाद्य यंत्र कौन से हैं? ढोल है, ढप है और चंग है। ढोल, ढप और चंग ये कौन से नृत्य में है? गींदड़ नृत्य में मुख्य वाद्य यंत्र हैं। गैर नृत्य में प्रयुक्त होने वाले प्रमुख वाद्य यंत्र कौन से हैं? तो गैर नृत्य में कौन से वाद्य यंत्र हैं? यहाँ पर ढोल है, बांकिया है और थाली है। ढोल, बांकिया और थाली किसमें? गैर नृत्य में प्रयुक्त होने वाले वाद्य यंत्र हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन सेवन, गींदड़ नृत्य में पुरुष महिलाओं के वस्त्र पहनकर नृत्य करते हैं, तो इन्हें क्या कहा जाता है? तो गींदड़ नृत्य जो पुरुषों के द्वारा किया जाता है, महिलाओं के वस्त्र धारण करके ये करते हैं नृत्य, तो इन्हें कहते हैं गणगौर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन एट, कच्छी घोड़ी नृत्य कब किया जाता है? कच्छी घोड़ी नृत्य जो है वह कब किया जाता है? यह भी पुरुषों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है और यह विवाह के अवसर पर किया जाता है। हमने चैप्टर पढ़ा था जब मैंने आपको बताया था कि इसमें क्या करते हैं, घोड़े जिस तरीके से होते हैं उसी तरीके से ये लोग उसकी वेशभूषा जो है वो धारण कर लेते हैं और नृत्य करते हैं विवाह के अवसर पर। क्वेश्चन नाइन है, गैर नृत्य कब किया जाता है? तो गैर नृत्य कब किया जाता है? यह होली पर किया जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन टेन, शेखावटी, डीडवाना, पर्वतसर, कुचामन आदि क्षेत्र का प्रमुख नृत्य कौन सा है? शेखावटी, डीडवाना, पर्वतसर, कुचामन आदि क्षेत्रों का नृत्य जो है वह है कच्छी घोड़ी नृत्य, जिसकी हमने अभी बात की थी। नेक्स्ट देखिए, जो कि विवाह के अवसर पर करते हैं, डांडिया नृत्य किस क्षेत्र का प्रसिद्ध नृत्य है? तो यह नृत्य जो है वह मारवाड़ क्षेत्र का प्रसिद्ध है। तो देखिए नृत्य से संबंधित हर क्वेश्चन जो है वो यहाँ इस चैप्टर में हमें मिल जाता है। तो rpsc की जब हमने सिक्स से लेकर टेंथ तक की कंप्लीट कर ली थी तो हमने वहां पर भी टुकड़ों में पढ़ा था, ठीक है। कुछ बातें हमने सेवन्थ क्लास में पढ़ी थी, कुछ हमने एट्थ क्लास में पढ़ी थी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक से। यहाँ पर क्या है, बिल्कुल अलग से ही ये चीज मेंशन की हुई है। तो जो बच्चे ऐसे सोच रहे हैं कि हमने ये चीज पहली बार पढ़ी है तो ऐसा नहीं है। सिक्स से टेंथ तक की हम कंप्लीट कर चुके हैं, वहां हम इन चीजों को भी पढ़ चुके हैं और सभी बच्चे जो हैं वो याद भी कर चुके हैं। तो डांडिया नृत्य जो है वह मारवाड़ के क्षेत्र का प्रसिद्ध नृत्य है। जसनाती संप्रदाय के अनुयायियों द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? जसनाती संप्रदाय के अनुयायियों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है अग्नि नृत्य, जो कहाँ किया जाता है? बीकानेर में किया जाता है। अग्नि नृत्य जसनाती संप्रदाय के अनुयायियों द्वारा बीकानेर में किया जाता है। क्वेश्चन थर्टीन है, किस नृत्य में महिलाएं सिर पर एक छिद्रित मटके में जलता दीपक रखकर नृत्य करती हैं? तो वो कौन सा नृत्य है जिसमें महिलाएं जो होती हैं वो सिर पर क्या रखती हैं? मटका रखती हैं, उसमें छेद होता है और उसमें दीपक रखा जाता है और फिर उसको रख के डांस करती हैं। तो वह है घुड़ला नृत्य। कौन सा नृत्य है यह? घुड़ला नृत्य। क्वेश्चन फोर्टीन है, घुड़ला नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? घुड़ला नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? तो यह है मारवाड़ जोधपुर का। मारवाड़ जोधपुर का प्रसिद्ध है घुड़ला नृत्य। गींदड़ नृत्य, चंग नृत्य, डांडिया नृत्य और घुड़ला नृत्य, इनमें से महिलाओं द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है? तो हमने गींदड़ नृत्य को पढ़ लिया, हमने घुड़ला नृत्य को पढ़ लिया, डांडिया को पढ़ लिया, ठीक है। तो इनमें हमने क्या देखा कि जो घुड़ला नृत्य है वह महिलाओं द्वारा किया जा रहा है। इसके अलावा ये सभी पुरुषों द्वारा किया जाने वाले नृत्य हैं। ढोल नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? ढोल नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? तो यह जालोर क्षेत्र का प्रसिद्ध है। जालोर में ढोल नृत्य किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए, केवल पुरुषों द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? केवल पुरुषों द्वारा। तो हम इस चीज को देख चुके हैं कि गैर नृत्य पुरुषों द्वारा किया जा रहा है, मेवाड़ और बाड़मेर में। गीदड़ नृत्य जो है वह भी पुरुषों द्वारा किया जा रहा है शेखावटी में। डांडिया नृत्य भी पुरुषों द्वारा, अग्नि नृत्य भी बीकानेर में पुरुषों द्वारा, चंग नृत्य भी क्या किया जाता है? पुरुषों द्वारा ही किया जाता है। तो गैर, गींदड़, डांडिया, अग्नि नृत्य और चंग, ये सभी क्या हैं? पुरुषों द्वारा किए जाने वाले नृत्य हैं। तो इसी तरीके से आप याद रखिएगा कि पुरुषों द्वारा कौन से नृत्य हैं, महिलाओं द्वारा किए जाने वाले कौन से नृत्य हैं और दोनों के साथ एक साथ मिलकर जो नृत्य किया जाता है वो कौन से नृत्य होते हैं। तो यहाँ पुरुषों द्वारा आपको पता चल गया है। इसके अलावा अभी हमने एक देख लिया है, गुल्ला नृत्य जो है वो महिलाओं द्वारा किया जाता है। ढोल नृत्य कब किया जाता है? तो ढोल नृत्य जो जालौर का प्रसिद्ध है यह विवाह के अवसर पर किया जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 19, अलवर भरतपुर का लोक नृत्य कौन सा है? तो कौन सा है अलवर भरतपुर का लोक नृत्य? यह है बम नृत्य, ठीक है। बम रसिया भी कहते हैं और बम नृत्य भी कहते हैं। तो बम का अर्थ क्या है पूछा जा सकता है एग्जाम में, तो इसका अर्थ होता है नगाड़ा। क्वेश्चन 20 है, किस नृत्य की व्यावसायिक पहचान भूतपूर्व मुख्यमंत्री जय नारायण व्यास ने दिलाई? ठीक है, इंपॉर्टेंट लाइन है बहुत ज्यादा, ये आपने ये लाइन जो है वो पहले नहीं की है, इसको नोट करिएगा। किस नृत्य की व्यावसायिक पहचान भूतपूर्व मुख्यमंत्री जय नारायण व्यास ने दिलाई? तो ये ढोल नृत्य है जो जालोर में होता है, इसको क्या दिलाई है? व्यावसायिक पहचान दिलाई है किसने? भूतपूर्व मुख्यमंत्री जय नारायण व्यास ने। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 21, राजस्थान का राज्य नृत्य कौन सा है? तो राज्य नृत्य जो है वह कौन सा है? घूमर है। गुजरात और राजस्थान की संस्कृति का समन्वय किस नृत्य में दिखाई देता है? तो गुजरात और राजस्थान में कौन सा नृत्य होता है? गरबा नृत्य होता है, ठीक है। गुजरात और राजस्थान की संस्कृति दोनों ही इसमें दिखाई देती है गरबा नृत्य में। क्वेश्चन नंबर 23, राजस्थान में किन जिलों में गरबा नृत्य का प्रचलन है? तो हमने देखा राजस्थान और गुजरात दोनों में ही गरबा नृत्य प्रसिद्ध है। तो यह जो दक्षिणी भाग है राजस्थान का, डूंगरपुर और बांसवाड़ा, यहाँ पर गरबा नृत्य जो है वह देखने को मिलता है। क्वेश्चन नंबर 24, वालर नृत्य किस जनजाति का लोकप्रिय नृत्य है? तो यह तो हमें पता चल गया कि वालर नृत्य क्या है, एक जनजातियों द्वारा किया जाने वाला लोकप्रिय नृत्य है। तो यह किस जनजाति द्वारा किया जाता है? यह गरसिया जनजाति द्वारा किया जाता है, ठीक है। और बिल्कुल बहुत ध्यान से कि इस नृत्य में कोई वाद्य यंत्र प्रयोग नहीं होता है, इस नृत्य में स्त्री पुरुष दोनों ही नृत्य करते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट लाइन है, वालन नृत्य के बारे में पूछा जा सकता है, ऐसा कौन सा नृत्य है जो स्त्री पुरुषों द्वारा किया जाता है? वो है गरा, गरासिया जनजातियों द्वारा किया जाने वाला वालर नृत्य।
वालन नृत्य में किस वाद्य यंत्र का प्रयोग होता है? तो अभी मैंने आपको बताया है कि इस नृत्य में कोई भी वाद्य यंत्र का प्रयोग नहीं किया जाता है और स्त्री पुरुषों द्वारा इसको किया जाता है गरासिया जनजाति द्वारा। तो आज हम यहीं तक करेंगे। 25 क्वेश्चन कर लिए हैं। आप इन चीज को क्या करिएगा, याद करिएगा। इन क्वेश्चंस को बार-बार याद करने से ये चीजें जो हैं वो आपके माइंड में बैठ जाएंगी। ऐसा नहीं करना है कि एक बार वीडियो को आपने देखा और आपने सोचा कि ये हमें सभी याद हो गए हैं। जितना याद करोगे आप ही को फायदा होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.